नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और आज मैं दोस्तों आप सबके लिए लाया हूं simplification, जो कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आप देखते हो इससे संबंधित प्रश्न बहुत आते हैं। ये होता क्या है कि algebra के जो farmula होते हैं उसके आधार पे होता है। आज मैं वही बताने वाला हूँ। अगर आपको मालूम नहीं होगा ना तो प्रॉब्लम आपको एग्जाम में होगी, अगर मालूम होगा तो बड़ी जल्दी से कर लोगे, चुटकियों में कर लोगे, देखते ही आंसर दे दोगे तुरंत। और मैं देखता कई सारे एग्जाम में पूछते हैं, जैसे ये प्रश्न है आरआरबी का, गुड गार्ड्स का, देखो थ्री टू वन पॉइंट एक लगा के लिखा हुआ है, फिर उसके बाद पॉइंट थ्री टू वन दोनों को दो बार गुणा किया। इसको भी देखो वन सेवन नाइन को दो बार गुणा किया हुआ है और नीचे दोनों का डिफरेंस कर दिया गया। मतलब इसका क्या हुआ कि ध्यान समझो, A square minus B square, आपने देखा होगा ये farmula, और नीचे क्या है ए माइनस बी। अब इस पे क्या होता है, आपने farmula सुना होगा, A square minus B square का मतलब ए प्लस बी एक ब्रैकेट में कर देते हैं, दूसरे में ए माइनस बी, और नीचे ए माइनस बी पहले से ही है। ये जैसे ये, ये मान लो ये ए है, ये बी है, यही चीज़ तो है। तो ए माइनस बी से ए माइनस बी कट गया, बचा क्या ए प्लस बी। इसका मतलब क्या हुआ, हमको सिर्फ इन दोनों को जोड़ देना है, ए प्लस बी को, मतलब थ्री टू वन और वन सेवन नाइन, इन दोनों को अगर हम जोड़ देते हैं तो अपना उत्तर आ जाएगा। तो नौ एक दस जीरो, एक कैरी करेंगे सात दो नौ एक दस, ए भी जीरो, फिर एक कैरी करेंगे तीन एक चार एक पाँच हो जाएगा। आया क्या पॉइंट फाइव जीरो जीरो, मतलब पॉइंट फाइव आपका आंसर हो जाएगा इसका। तो बड़ी जल्दी से निकला कि नहीं? वैसे तो अभी आगे देखो सेम सेम क्वेश्चन ये भी है उसकी तरह ही, इससे भी जल्दी कैसे करें हम, सेम क्वेश्चन है ना, इससे भी जल्दी क्या करना है, कुछ गुणा भाग नहीं, बस दोनों को जोड़ दो, इसको और इसको जोड़ दो। मतलब four point three five nine को one point six four one में जोड़ देना है, बस सेम सेम चीज़ है ना, वही क्वेश्चन है। तो नौ एक दस, पाँच चार नौ एक दस, ये भी हो गया, और छः तीन नौ एक दस, सब दस ही दस हो, चार एक पाँच एक छः, तो सिक्स पॉइंट ट्रिपल जीरो, तो मतलब सिक्स आया अपना आंसर। बात समझे कि नहीं, बड़े आसानी से हो गया कि नहीं तुरंत। अब देखोगे तो पिछली बार देखा था मैं, अभी आपको आगे देखो अभी बढ़ेगा क्या क्या प्रश्न आता है कैसे। जैसे ये देखो इतना बड़ा सा दे दिया है ये, अब इसका मतलब क्या है ध्यान समझो, ये पॉइंट नौ को तीन बार गुणा किया गया यहाँ पे, पॉइंट टू को भी तीन बार गुणा किया गया है, अब पॉइंट थ्री को भी तीन बार, उसके बाद माइनस, माइनस के बाद यहाँ थ्री लगा दिया, देखो ये, उसके बाद फिर इन तीनों को गुणा किया गया है अलग अलग, मतलब इसका मतलब क्या बन गया अपना, देखो ए क्यूब, यही तो बना A cube plus B cube plus C cube plus, plus नहीं बल्कि minus, minus three A B C, यही तो बना ना, यही बना। अब नीचे क्या है ध्यान समझना, नीचे क्या है देखो, पॉइंट नौ को दो बार गुणा किया गया, पॉइंट दो को दो, इसको भी दो, उसके बाद इसमें नीचे ध्यान देखोगे A square plus B square plus C square, यहां तक सी स्क्वायर, उसके बाद minus A B, minus A B, minus B C minus B C, फिर minus C A minus C A, यही तो किया गया है, यही चीज़ है ना। अब देखो ऊपर वाले सारा खेल है, ये चीज़ अगर लिखा हुआ है A square A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, इसका मतलब क्या हो जाता है, ध्यान समझना। इसको हम लिख सकते हैं A plus B plus C, इन तीनों को एक ब्रैकेट में कर दो और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, यही चीज़ A square plus B square plus C square minus A B B C C A. तो इससे और ये कट जाएगा, बचेगा सिर्फ अपना क्या, A plus B plus C. ध्यान समझना, ये चीज़ अगर ऊपर लिखा हो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, इसको हम लिख सकते हैं A plus B plus C एक ब्रैकेट में और दूसरे में यही चीज़ A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. तो इससे ऊपर कट जाएगा, बचेगा A plus B plus C. बोले तो बचा क्या अपना पॉइंट नौ, पॉइंट टू और पॉइंट थ्री, इन तीनों को जोड़ दो, नौ दो ग्यारह तीन, ग्यारह तीन होता है चौदह, तो वन पॉइंट फोर आएगा। वन पॉइंट फोर देखो ये ऊपर वाले में है और यही आपका आंसर हो जाएगा। बात समझे कि नहीं? अगला देखो दिखाता हूं मैं। देखो वही सेम प्रश्न है, ये अलग अलग गुणा करके लिखा था, ssc स्नातक का था, अलग अलग गुणा करके लिखा था, लेकिन ये वाला प्रश्न गुणा करने के बजाय डायरेक्ट लिख दिया गया। सेम प्रश्न है, देखोगे तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, और यहाँ पे क्या है A square plus B square plus C square minus A B B C C A. जब ऐसा सेम प्रश्न मिले तो हमको मालूम है कि ये जो है यही चीज़ आने वाला है, ये कट जाएगा किससे, सेम ऊपर आएगा जो, और बचेगा क्या अपना, सिर्फ A plus B plus C बचेगा, और यही तीन को जोड़ लो, मतलब 1.5 को 4.7 को और 3.8 को हम जोड़ लेते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा सीधा सीधा। जिसको ये farmula मालूम होगा ये वो आसानी से कर ले जाएगा ये ट्रिक। और farmula आपको क्या मालूम होना चाहिए, जैसे मैंने आपको बता दिया एक बार, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C अगर है तो उसका मतलब हो जाता है A plus B plus C, फिर दूसरे ब्रैकेट में A square B square C square minus A B minus B C minus C A. ये नोट कर लेना, ये farmula नोट करते चलो, आपको बहुत काम आएगा। अब इन दोनों को जोड़ो, सात पाँच बारह आठ बीस, दो कैरी करेंगे, चार एक पाँच तीन आठ दो दस, मतलब दस पॉइंट जीरो, कुल मिला के दस अपना आंसर आ जाएगा। बात समझे कि नहीं? अब अगला देख लेते हैं।
सरल कीजिए, ये अलग टाइप का है। ये क्या है, ये है देखो पॉइंट जीरो फाइव को तीन बार गुणा किया गया, इस पॉइंट जीरो फोर को भी तीन बार गुणा किया गया, मतलब इसका मतलब A cube minus B cube ऊपर लिखा हुआ है और नीचे क्या है पॉइंट फाइव को दो बार गुणा किया गया है और यहाँ देखो पॉइंट जीरो फोर को दो बार गुणा किया गया है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है पॉइंट जीरो जीरो टू, इसका मतलब पाँच चौके बीस, इन दोनों गुणा कर दिए गए। इसका मतलब समझे, नीचे लिखा है A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर, यही चीज लिखा हुआ है। अब देखो हमको नीचे से मतलब अभी नहीं, ऊपर से मतलब, ऊपर से क्या है, जब कभी ए क्यूब और माइनस बी क्यूब लिखा है तो इसका मतलब क्या होता है जान लो, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में और दूसरे में हो जाएगा A square plus B square plus A B, किया हो जाएगा आपका एक ब्रैकेट में ए माइनस बी और दूसरे में A square plus B square plus A B. अब नीचे तो ये है, अब भाई यही चीज़ तो देखो A square B square plus A B, यही चीज़ तो है ना। तो नीचे अगर लिखे होगे ये चीज़ ए स्क्वायर प्लस इसको बी स्क्वायर प्लस ए, देखो ए बी चाहे बीच में लिखो चाहे किनारे, एक ही बात है। ये से ये कट गया आपका, बचेगा ए माइनस बी सिर्फ बस। तो ए माइनस बी जो बचा तो कर दो भाई ना, तो point zero five point zero four को घटाना है तो बचेगा क्या पॉइंट जीरो वन, तो पॉइंट जीरो वन आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। एकदम सिंपल सी बात है, बस ध्यान रखना यहाँ पे माइनस है। अभी मैं आपको बताता हूँ प्लस वाला भी आता है एग्जाम में। देखो ये भी सेम वही प्रश्न है, मतलब छः को तीन बार गुणा, पाँच को तीन बार गुणा, इसका मतलब क्या हुआ A cube minus B cube, यही तो है। और नीचे क्या लिखा हुआ है ए स्क्वायर, लिख दो भाई ए स्क्वायर, ये देखो इधर बी स्क्वायर है, लिख दो प्लस बी स्क्वायर और प्लस देखो दोनों गुणा किया गया प्लस ए बी। अब मैंने क्या बताया, A cube minus B cube अगर है तो उसका मतलब हो जाता है ए माइनस बी एक ब्रैकेट में, दूसरे में A square plus B square plus A B. तो भाई इससे ये कट जाएगा, बचेगा अपना सिर्फ क्या ए माइनस बी, तो कर दो ना सीधा ए माइनस बी। आप जिसको मालूम रहेगा ना farmula भी लगाना नहीं पड़ेगा उसको, डायरेक्ट तो सिर्फ ए माइनस बी कर देगा बस। तो आपको एग्जाम में ऐसे करना है, ए माइनस बी, सेम उत्तर इसमें भी वही आएगा point zero one, point zero one. समझे कि नहीं बात, एकदम आसानी से हो रहा है। अब देखो ये फिर से मैं किस पे आ गया, अच्छा दोबारा आ रहा है क्या ये, एक मिनट, ये प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, ये क्या कहता है देखो सात सौ पचासी गुणे सात सौ पचासी गुणे सात सौ पचासी, मतलब तीन बार सात सौ पचासी को गुणा किया गया है और सात सौ पैंतीस को भी तीन बार, तीन बार गुणा किया गया। इसका मतलब क्या हुआ A cube plus B cube. अभी सात सौ पचासी मैं डायरेक्ट ए क्यूब क्यों लिख रहा हूँ, आ-, आसान बनाने के लिए।
यही हो गया ना। इसके पहले क्या होता था, A cube minus B cube, अब अभी क्या हो गया, A cube plus B cube. इसमें दोनों में क्या फर्क है पता है, बस छोटा सा फर्क है। ये हो ना तो आपको क्या करना है, दूसरे ब्रैकेट में ए प्लस बी आ जाएगा और A square plus B square minus A B, बस इतना ही फर्क है। माइनस बीच में हो तो यहाँ पे ए माइनस बी रहेगा और यहाँ पे प्लस रहेगा, प्लस हो तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस। देखो नीचे माइनस दिया भी है ये, मतलब आप सीधा सीधा लिख दो, सीधा सीधा यहाँ नीचे यही वाला लिखा दो भैया, A square plus B square minus A B, बस बात खत्म, ये ये खत्म, बचा क्या ए प्लस बी कर दो ना। सात सौ पचासी को अगर हम चार सौ पैंतीस में जोड़ देते हैं तो पाँच पाँच दस, आठ तीन ग्यारह एक बारह हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद एक सात चार ग्यारह एक बारह, बारह सौ बीस, ये देखो बारह सौ बीस आपका खत्म, काम खत्म है ना, बड़े आसानी से हो गया। इसको देखो वही चीज़ है, ये भी प्लस में है देखो ऊपर, और देखो यहाँ पे A square plus B square minus A B, तब क्या करोगे इसको दोनों को जोड़ना है ना, लिख दो जीरो पॉइंट सेवन थ्री और जीरो पॉइंट टू सेवन, बस सात तीन दस, सात दो नौ एक दस, वन पॉइंट जीरो जीरो मतलब वन, अच्छा वन दो में दिया है, एक ही वन होगा, मतलब वन ही आ रहा है इसमें उत्तर। आप समझदार हो इतना, S S C C G L tier one का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न बहुत आएंगे। इस क्लास को देखने के बाद आपको बहुत आसानी से कोई भी वो आप कर सकते हो। देखो झटके में किया कि नहीं किया, तो ऐसे ही ये वाला क्वेश्चन आखिरी है, इसलिए इसको मैं होमवर्क के लिए देता हूँ और बहुत सिंपल सा प्रश्न है, एकदम चुटकियों में जल्दी से इसको करके आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। और वीडियो अच्छी लगी, उम्मीद है अच्छी लगी होगी, तो लाइक करना, और जो अगर नए हो पहली बार आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा देना, ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिलता रहे तुरंत। जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ, डेली क्लास मतलब कोई ना कोई वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा। बहुत ही मेरे वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होती, तो कहते हैं ना कहावत है कि देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर, तो पढ़ोगे अगर ना तो छोटी होगी लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद होगी, इसलिए सब्सक्राइब करके जो घंटी दबाना तो ऑल पे प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर ऐसे किसी अन्य क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।